चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ के बारे में बात करने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर 18 जून में एक नोटिस आया था, उसमें लिखा था कि सभी छात्रों की यहाँ पर परीक्षा कराई जाएगी। क्या कोरोना महामारी के इस बढ़ते संक्रमण में परीक्षा कराना जरूरी है? जहाँ तो शासन ने यहाँ बच्चों के साथ में खिलवाड़ किया है, क्या छात्र इस खिलवाड़ को सहन कर पाएंगे? जी दोस्तों, बिल्कुल नहीं। छात्रों ने यहाँ पर परीक्षा का विरोध करना शुरू कर दिया है। आप लोगों को यहाँ पर बताने वाला हूँ, आज की सबसे बड़ी खबर है कि यहाँ पर बहुत ही जल्द सभी छात्र प्रमोट होने वाले हैं। प्लीज़ ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले इस नोटिस को देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है कि तिथि तय नहीं, परीक्षा का विरोध शुरू। जी हाँ दोस्तों, सीसीएसयू प्रशासन ने अभी परीक्षा की तिथि भी घोषित नहीं की है, उसका विरोध शुरू हो गया है। शनिवार को वीवी गेट पर छात्र संगठनों ने प्रदर्शन कर परीक्षाएं नहीं कराने की मांग की है। इनका कहना है कि मेरठ सहारनपुर मंडल में जिस तरह से कोरोना फैल रहा है, उसमें यहाँ परीक्षाएं कराना ठीक नहीं है। किसी को भी संक्रमण हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा। छात्रों को इस साल बिना परीक्षा के ही प्रमोट किया जाए। उन्होंने कहा है कि विवि अपने परीक्षा कराने के निर्णय को वापस ले और छात्रों के भविष्य और जीवन को देखते हुए जनरल प्रमोशन की प्रक्रिया को लागू करे। अगर विवि ऐसा नहीं करता है तो एनएसयू विरोध करेगी। एनएसयू के प्रदेश अध्यक्ष रोहित राणा ने कहा कि विवि छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता है। वर्तमान परिस्थिति परीक्षा के अनुकूल नहीं है। छत्तीसगढ़ सरकार और दिल्ली यूनिवर्सिटी के छात्रों के हितों में प्रमोशन करने का निर्णय लिया है। ऐसे में वहां भी ऐसा ही नियम लागू करे और यहाँ भी ऐसा नियम ही लागू होना चाहिए। सूचना पर मेडिकल पुलिस और विवि के अधिकारी मौके पर पहुंच गए। चीफ प्रोक्टर प्रोफेसर वीरपाल ने छात्रों से कहा कि शासन के निर्देश पर पूरे प्रदेश के विवि कॉलेजों में परीक्षाएं कराने को कहा गया है। अभी कोई तिथि घोषित नहीं की गई है। छात्रों ने राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन कुलपति को देने की मांग की है, तो उनमें कहा गया है कि ऑनलाइन भेज दो। विरोध करने वालों में सूर्यांश तोमर, हर्ष डाका, करार हुसैन, मगन शर्मा, कपिल जैन, प्रशांत चौधरी, नीतीश भारद्वाज, अल्तमस त्यागी, मोहित सांगवान आदि मौजूद रहे। कांग्रेस प्रवक्ता प्रवक्ता हरिकिशन अंबेडकर ने कहा कि वर्तमान परिस्थितियों में परीक्षा कराना सही नहीं होगा। वहीं ज्ञापन देने के दौरान छात्रों और पुलिस के बीच नाका चौकी भी हुई है।
तो यहाँ पर ये छात्रों का बहुत ही बड़ा कदम है, बहुत ही अच्छा कदम है कि यहाँ पर छात्र परीक्षा का विरोध कर रहे हैं। जैसे कि आप सभी को पता ही है कि CCS UNIVERSITY के संबंध जिन कॉलेजों से है, उन जिन जिलों के कॉलेजों से है, उन जिलों में यहाँ पर कोरोना महामारी का संक्रमण तेज़ी से फैल रहा है। तो ऐसे में परीक्षा नहीं करानी चाहिए। यहाँ पर CCS UNIVERSITY के साथ साथ उत्तर प्रदेश सरकार को भी और राज्यपाल कुलपति साहब को भी यहाँ पर देखना चाहिए कि यहाँ पर परीक्षा कराई जानी सही नहीं है। अगर कोई भी एक भी आदमी यहाँ पर संक्रमित होता है तो उससे बहुत ही बड़ा लॉस होगा, फिर उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? कोई भी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है, ना ही यहाँ पर सिस्टम तैयार है कि जैसा कि ये यहाँ पर नोटिस में बोलते हैं कि सभी कॉलेजों को सैनिटाइज़ किया जाएगा और यहाँ पर गेट पर सैनिटाइज मशीन, मास्क वगैरह आदि रखा जाएगा, कुछ नहीं रखा जाता है। कल की न्यूज़ में मैंने आपको बताया था कि कॉलेज के पास यहाँ पर बजट ही नहीं है। वे बोल रहे हैं कि हम इन चीज़ों का यहाँ पर जो है इंतज़ाम कैसे करेंगे। उन्होंने कॉलेज ने यहाँ पर साफ बोल दिया है। तो फिर ऐसे में परीक्षा कैसे कराई जाएगी, सवाल यही है। तो यहाँ पर छात्रों ने अच्छा कदम उठाया है। हम भी यहाँ पर एनएसयू के छात्रों के साथ है। हमने भी एक ट्वीट के माध्यम से एक मुहिम चलाई है। आप सभी लोगों को भी हिस्सा लेना है। इस ट्वीट में हमने सभी को ऐड किया है। प्लीज़ आप सभी छात्रों से विनती है, अगर आप भी यहाँ पर प्रमोट होना चाहते हैं या आपकी भी यही मुहिम है कि आप भी यहाँ पर प्रमोट हो जाए, तो आपको ये एक ट्वीट दिया गया है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मैंने यहाँ पर ट्वीट बना है कि CCSU का संबंध जिन जिलों से है वो सभी कोरोना संक्रमण से ज़्यादा प्रभावित है, लेकिन फिर भी CCSU परीक्षा कराना चाहती है। यहाँ पर टैग किया है योगी आदित्यनाथ जी को, चीफ सेक्रेटरी यूपी को, जहां से इन्होंने न्यूज़ डाली थी प्रशासन ने कि यहां पर परीक्षा कराई जाए, एचआरडी मिनिस्टर को और डॉक्टर आरपी निशांक को, एबीपी न्यूज़ वालों को, सीएमओ ऑफिस यूपी को, नरेंद्र मोदी जी को, आनंदीबेन पटेल को और डी यहाँ पर डॉक्टर दिनेश शर्मा बीजेपी के जो यहाँ पर अध्यक्ष हैं उनको भी, और यूजीसी इंडिया को भी, यूजीसी को भी यहाँ पर हमने ट्वीट किया है। साथ में हैशटैग के साथ में हमारा यहाँ पर मिशन है कि CCSU मेरठ कैंसिल एग्जाम्स 2020, ये सबसे बड़ा यहाँ पर मुद्दा होने वाला है। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करें अगर आप भी प्रमोट होना चाहते हैं। अगर यहाँ पर हम जितना भी ट्वीट करेंगे, हमारी बात इन लोगों तक पहुँच गई तो हो सकता है कि ये हमारी बात पर यहाँ गौर करें और यहाँ पर सभी को जनरल प्रमोशन दिया जाए। तो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। तो मिलता है कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।